अब और भी ज्यादा जोश से उठाइए अपनी जिम्मेदारी शुरू करिए अपना खुद का काम विद क्रूसर प्राइवेट लिमिटेड प्या जो आपे कार्गो एंड पैसेंजर थ्री वीलर टेंपो अब डीजल पिट्रोल की साथ सी एंजी में भी उपलब्द आई एक क्रूसर प्राइवेट लिमिटेड अपोजिटर लाइन स्मार्ट नसीराबाद रोड बिहारी गंज अजमेर और हम सब भूत ज़्यादा शुक्र गुजार हैं स्कूल मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स के टीचर्स के जिन्होंने हमारी गुजारिश स्विकार करी और हमें ये ऐलुमनाई फंक्शन और्गनाईज करने का मौका दिया और आज स्कूल में आदा दिन यहाँ पर हम सब से मिलेंगे और उसके बाद शाम को बहुत रंगारम कारेकरम रखा गया है धन्यवाद लिए नमश्कार मैं गून्जन माथूर सेंटानसनम 1998 बैच से और आज हमारे सेंटानसनम स्कूल में हमारी 25 वी वर्षगात स्कूल से पस आउट होने की सेलिब्रेट की जा रही है और इस उपलक्ष में सेंट एंसनम स्कूल के आडिटोरियम में स्कूल की तरफ से एक छोटा सा कारिकरब रखा गया है जिसमें स्टूडेंट्स द्वारा हमारे जो पुराने शिक्षक गंड थे उनको फैलिसिटिट किया जाएगा और साथ ही हम लोग जो साथ में लोग पढ़ते थे जो भी हम लोग फ्रेंड्स साथ में थे वो हम लोग एक पूरा दिल एक बार फिर से एक दूसरे के नाम दरेंगे पच्चेस साल बाद 25 साल कुछ इस तरह से आँखों के वैसे निकल जाते हैं जैसे अभी कली की बात हो हम लोगोंने मौर्निंग में यहां पर ब्रिकफास एक साथ किया कैंटीन के बर्गर समोसों का लुथ उठाया उसके बाद में हम लोगोंने एक जैसी ड्रेसेस पहनी है हमारे पुराने टीचर्स उनसे हमने वापस से आशरवार लिया और अभी ऑडिटोरियम में हमारी दरफ से उन शिक्षट गणों को वापस से एक बार नमन किया गया है और इस तरह से यह प्रोग्राम हमारा आगे जाके एक रैली में तबदिल होगा और वो रैली स्कूल से चलती हुई और पूरे अजमेर की मेजर जग़ों से होती हुई पुश करा रेजॉर्ट पहुंचेगी और इवनिंग में वहाँ पर भी जैसा कि डॉक्टर इमांचु ने बताया कि एक रंगारंग करिक्रम आयुजित किया जाएगा तो आज का ये दिन का पूरा प्लान है मैं चाहूंगा कि ये दिन हमारा सब का एक ऐसा दिन हो जिसे हम हमारी आने वाले टाइम में बची वी जिन्दी में याद रखें और इस चीज़ को और ज़्यादा दमदार बनाने के लिए हम लोगों ने ये celebration ये alumni meet family के साथ की है we are not coming only like old friends but we are here as a family ताकि हमारे बच्चे भी देखें कि हम लोगों की school education क्या थी हम लोग किस तरह से पले बड़े क्या हमारे etiquette थे क्या हमारी दोस्ती है और क्या regard हमारा teachers के लिए अभी भी है दन्यवाद देखें आपने जो सवाल मुझ से पूछा है वो मेरे लिए थोड़ा असान इसलिए है क्योंकि presently मैं खुद भी एक शिक्षक हूँ तो सबसे पहले तो आप जो ये 25 साल के फरक की बात कर रहे है फरक ये है कि स्केवल पढ़ाने के तरीके में कुछ किताबों में जैसे कुछ smart boards आते हैं या कुछ नई तरीकी books आते हैं फोर कलर आते हैं पहले टू कलर उते हैं ये बदलाव है बाकी teacher और जो student है उसके आपसी bonding में कोई बदलाव नहीं है वो बदलाव उतने ही strong आजबी नदर आता है